टीम इंडिया के क्रिकेटिर अपने कोच अनलकुमले के रौबदार रवये से खुश नहीं है खिलाडियों ने कोच के अपमांजनक बरताव के शिकायत बीसी सी आई से की है सूत्रों ने बता है कि खिलाडी परिशान है प्लेयर्स को ड्रेसिंग रूम में कोई फ्रिडम नहीं है कोच और खिलाडियों के बीच सौहार्दपून संबंध नहीं रह गए है कुमले को अपने खिलाडियों पर भरोसा नहीं है लंडन से चौकाने वाली एक खबर ऐसे समय में आ रही है जब चैंपियन्स ट्रॉफी के मुकाबले शुरू होने वाले है भारत को अपने पहले मुकाबले में चिर प्रतीदवन धी पाकस्तान से चार जून को भिरना है कुमले को पिछले साल 23 जून 2016 को एक साल के लिए कोच बनाय गया था अनिल कुमले के कोच रहते टीम इंडिया ने लगातार पांच टेस्ट सिरीज जीते हैं और नमबर एक टीम का रुतबा हासल किया है कुमले के कोच रहते भारत में घरेलू सत्र में बहतरीन प्रदर्शन करते वे 13 में से 10 टेस्ट जीते, 2 ड्रॉक हिले और सिर्फ एक मैच हारा इसके अलावा वेस्ट इंडीज में टेस्ट सिरीज भी जीती सौ प्रतिशत रिकॉर्ड के बावजूद BCCI ने 25 माई को टीम के मुख्य कोच के पद के लिए आवेदन मंगवाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है इसमें अनिल कुमले को मौजूदा कोच होने की वज़े से सीधी एंट्री मिली है BCCI की इस घोशना से स्पष्ट हो गया था कि आला अधिकारी बतार कोच कुमले के प्रदर्शन से ये खुश नहीं है NMF News की रपोर्ट